Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTAK, मैं हूं रजत देवगन। एक और दिन भारतीय बाजारों की शुरुआत जो है वो कांपते कांपते हुई। जी हाँ, आज सभी ट्रेडर्स शुरुआती सत्र में डरे पड़े थे, वो इसलिए क्योंकि अमेरिकन मार्केट्स पिछले सत्र में गोता लगा गए थे। जी हाँ, शुक्रवार को अमेरिकन बाजारों में साढ़े तीन परसेंट सवा चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली और वो इसलिए क्योंकि टेक शेयर्स में भयंकर बिकवाली थी। अमेजन का शेयर चौदह परसेंट नतीजों के बाद टूटा था। इसके अलावा Microsoft, Apple, Alphabet, Meta, Netflix, इन तमाम शेयर्स में साढ़े तीन परसेंट से साढ़े चार परसेंट की करेक्शन आ चुकी थी एक ही दिन में। तो आज तो बस यही कैलकुलेट कर रहे थे दिन की शुरुआत में तो कितना टूटेंगे, ओपनिंग कितनी गैप डाउन देखने को मिल सकती है। गैप डाउन हुए लेकिन उसके बाद संभल गए। आज के सत्र में उतनी बिकवाली नहीं थी जितनी कि एंटिसिपेटेड हम कर रहे थे। तो ऑब्वियसली निचले स्तरों से कुछ खरीदारी डेफिनेटली आज इंडियन मार्केट्स में बनी है। जैसा कि आप जानते हैं कि एलआईसी के आईपीओ ने बाजार में दे दी है दस्तक, तो उसी के चलते 5paisa लेकर आया आपके लिए एक मेगा ऑफर जो कि 15 मई तक वैलिड रहेगा। करना सिर्फ आपको यह है कि 5paisa में अपना डीमैट अकाउंट खोलिए, जिसके जरिए अगर आप एलआईसी के आईपीओ में इन्वेस्ट करते हैं और यूपीआई मैंडेट देते हैं तो आपको मिलेंगे टॉप ब्रांड्स के पाँच हज़ार रुपये तक के वाउचर्स और साथ ही साथ एलआईसी की लिस्टिंग के 15 दिनों के अंदर अगर आपने एलआईसी के शेयर्स में ट्रेडिंग की, उस पर लगने वाले ब्रोकरेज पर भी आपको एक हज़ार रुपये तक का कैशबैक भी मिलेगा। तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa app, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। इस लिंक को क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं 5paisa app और साथ ही साथ आपको एक कूपन कोड टाइप करना पड़ेगा, तभी ये ऑफर आपके लिए वैलिड होगा। ये कूपन कोड नोट कर लीजिए, LLT6000, ये है कूपन कोड जिसको आपको टाइप करना होगा। सोलह आठ सौ सोलह नौ सौ बहुत इंपॉर्टेंट पड़ाव था बाजार का। बाजार ने एक बार फिर से इस लेवल को कर दिया रिस्पेक्ट। ओपन 16,924 के लेवल पे हुए, गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली। उसके बाद जो रिकवरी आई, दिन का हाई छू लिया सत्रह हज़ार बानवे का। एक रेंज में दिन भर कामकाज हो रहा था, कोई बहुत बड़े ट्रेड्स निकल नहीं रहे थे हैवी वेट्स में। लेकिन जी हाँ, आज के दिन की जो क्लोजिंग है वो है 17069, 33 पॉइंट्स की गिरावट के साथ निफ्टी बंद हुआ है। निफ्टी बैंक 75 अंकों की बढ़त के साथ इनफैक्ट बंद हुआ है हरे निशान में। सेंसेक्स चौरासी अंक गिरता हुआ नजर आया। एडवांस डिक्लाइंस 18 शेयर्स हरे निशान में निफ्टी के, 31 लाल निशान में और एक बिना बदलाव के बंद हुआ। निफ्टी गेनर्स में पहले पायदान पे आप पाएंगे इंडसइंड बैंक। नतीजे अच्छे लगे बाजार को, आज इंडसइंड बैंक चमक गया। ये स्टॉक लगभग 4% ऊपर बंद हुआ है। कोल इंडिया ढाई परसेंट ऊपर, पावर ग्रिड लेटर हाफ में चढ़ा 2% ये चढ़ गया। टाटा स्टील में भी लेटर हाफ में अच्छी खरीदारी देखने को मिल रही थी और 2% का उछाल। आईटीसी यहां पर भी लगभग डेढ़ परसेंट का उछाल देखने को मिला। निफ्टी लूजर्स में पहले पायदान पे आप पाएंगे आयशर मोटर्स को, जिसमें आज के सत्र में लगभग साढ़े तीन परसेंट गिरावट देखने को मिली और ऐसे ही बजाज ऑटो भी लगभग 3% लुढ़कता हुआ नजर आया, इसलिए क्योंकि ऑटो नंबर्स आए थे और उसके बाद मुनाफा वसूली हो गई। अपोलो हॉस्पिटल, टाइटन और विप्रो जैसे स्टॉक्स हल्के हो गए ढाई परसेंट से साढ़े तीन परसेंट। सेक्टर स्पेसिफिक, पहला मेटल्स, जिसमें टाटा स्टील आउटशाइन कर रहा था 2% ऊपर। नालको, रत्नामणि, जेएसडब्ल्यू स्टील और हिंडाल्को में हरे निशान की क्लोजिंग देखिए, निचले सिरों से संभल गए ये स्टॉक्स, बहुत पिटाई ऑलरेडी हो चुकी है। इसके अलावा प्राइवेट बैंक्स और मीडिया कुछ इक्के दुक्के स्टॉक्स थे, कहीं पर हरे निशान की क्लोजिंग देखोगे आप इंडेक्स में, कहीं पर लाल निशान की क्लोजिंग देखोगे, लेकिन जो प्राइवेट बैंक्स में आउट परफॉर्मेंस कर रहे थे वो थे इंडसइंड बैंक। नतीजों का इंपैक्ट 4% ऊपर बंद हुआ। एचडीएफसी बैंक और बंधन बैंक हरे निशान में बंद हुए।
मीडिया में जी एंटरटेनमेंट की वजह से इंडेक्स चढ़ता हुआ नजर आएगा आपको। आज लगभग पौने चार परसेंट जी चढ़ा है। इसके अलावा सारे गामा और हैथवे हरे निशान की क्लोजिंग। फाइनेंशियल सर्विसेज ये तबका है बाजार पे जो तेजी में है और इसमें भी एक स्टॉक है श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस। दो दिन हो गए हैं, पकड़ बहुत मजबूत करता चला जा रहा है और आज भी दो परसेंट चढ़ा। H D F C twins दोनों में ही अच्छी खरीदारी थी। इसके अलावा चोला फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस और I C I C I general insurance आधे फीसदी से एक परसेंट ऊपर बंद हुए। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने शाओमी के पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ रुपए के एसेट्स को जब्त किया है। फेमा के उल्लंघन का मामला है और उसका खामियाजा उठाना पड़ गया आज डिक्सन टेक्नोलॉजीज को, जो कि कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करता है, और वो स्टॉक आज नौ दस परसेंट नीचे जाता हुआ नजर आया। बहुत ज़्यादा बिकवाली डिक्सन के स्टॉक में आज के सत्र में हुई है। इसके अलावा Titan, Voltas, Orient Electric, Crompton, Havells, consumer durables की पकड़ आज लूज होती हुई नजर आई। आईटी स्टॉक्स में आज दिन खराब था। L N T technology services का, एम्फेसिस का, विप्रो, एल एन टी इन्फोटेक का ढाई परसेंट से साढ़े तीन परसेंट लुढ़क गए। टेक महिंद्रा, माइंट्री, कोफोर्ज जैसी जो कंपनियां हैं इनके शेयर्स डेढ़ परसेंट से दो परसेंट नीचे बंद हुए हैं। ऑटो, जैसे मैंने कहा, एक तबका जो मुनाफा वसूली की चपेट में था, क्योंकि यहाँ पर ऑटो नंबर्स आए हैं, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो ऑब्वियसली आज के सत्र में Eicher Motors, Bharat Forge, Escorts, Bajaj Auto, Balkrishna Industries, Maruti जैसे स्टॉक्स आज गिरावट में थे, जिसमें सबसे ज़्यादा गिरे हैं आज एस्कॉर्ट्स, आइशर मोटर्स, बजाज ऑटो और भारत फोर्ज। इसके अलावा एफएनओ जहां पर बड़े सौदे होते हैं उसमें पहले पायदान पे है टाटा केमिकल्स। वो इसलिए क्योंकि नतीजे शानदार कंपनी ने पोस्ट किए। इनफैक्ट आज केमिकल सेक्टर ही एक ऐसा सेक्टर था जहां पर अच्छी खरीदारी हो रही थी और टाटा केमिकल के नतीजों का इंपैक्ट था। स्टॉक खुद दस परसेंट ऊपर चढ़ गया। कैनफिन होम्स नतीजों के बाद लगभग साढ़े आठ परसेंट चढ़ा है आज। दमदार नतीजे दोनों ही कंपनियों के। इंडसइंड बैंक नतीजों का इंपैक्ट चार परसेंट ऊपर, जी एंटरटेनमेंट तीन परसेंट ऊपर, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस लगभग तीन परसेंट ऊपर। वायदा में जहां पर गिरावट ज्यादा देखने को मिली उसमें पहले पायदान पे है डिक्सन टेक्नोलॉजीज, नौ परसेंट का डेंट पड़ा। Aarti Industries, Metropolis, doctor Lal Path Labs और एस्ट्रल लिमिटेड में चार परसेंट से साढ़े चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। मिड कैप गेनर्स की सूची में, सूची बहुत लंबी है, इनफैक्ट आज काउंटर स्पेसिफिक मूवमेंट देखने को मिल रही थी, जिसमें आप ये नाम तो आप लगभग रोज ही सुन रहे हो, चेन्नई पेट्रो और एमआरपीएल आठ परसेंट से दस परसेंट ऊपर। इसके अलावा एनएलसी इंडिया दस परसेंट ऊपर बंद हुआ है। रूपा एक और स्टॉक जो आठ परसेंट ऊपर बंद हुआ। एस्ट्रा माइक्रो जीएचसीएल साढ़े छः परसेंट से सवा सात परसेंट चढ़ गए। Astec life sciences, Apcotex, Godrej Agrovet, NOCIL, India Glycols और केईआई इंडस्ट्रीज सवा चार परसेंट से साढ़े पाँच परसेंट ऊपर बंद हुए हैं। जो लूजर्स हैं मिड कैप में वो उसमें है सोलारा एक्टिव बीस परसेंट लुढ़क गया। एचएफसीएल लगभग नौ परसेंट नीचे बंद हुआ। जीएमडीसी एंजल वन में मुनाफा वसूली आ गई, सात परसेंट से नौ परसेंट नीचे बंद हुए हैं। एलजी ब्रदर्स यहाँ पर लगभग सात परसेंट की गिरावट देखने को मिली। इसके अलावा JM financial, Usha Martin, Religare जैसे स्टॉक साढ़े पाँच परसेंट से साढ़े छः परसेंट कमजोर हुए।
Max Health, Anantraj, Thyrocare और जस्ट डायल जैसे स्टॉक्स पाँच परसेंट लुढ़कते हुए नजर आए। अब आगे क्या होगा? देखिए, तीन मई यानी कि मंगलवार को मेजर एशियन मार्केट्स बंद हैं, चाइनीज़ मार्केट्स बंद हैं, जापानीज मार्केट बंद है और हमारे बाजार भी बंद रहेंगे। इसके अलावा जो मेजर इवेंट है वो है जो कल से शुरू हो रहा है यूएस में एफओएमसी की दो दिवसीय बैठक, यानी कि तीन और चार मई को ये बैठक होनी है और ब्याज दरों पर बड़ा फैसला होगा। बाजार पहले ही पचा के चल रहा है कि लगभग पचास बेसिस पॉइंट्स का फैसला बढ़त हो सकती है यूएस में ब्याज दरों में, लेकिन कब कब कितनी कितने क्वांटम में होगी और फेड की कमेंट्री क्या होगी, ये भी कहीं ना कहीं बाजार सुनना चाहता है कि फेड क्या स्टांस लेता है, क्या कुछ एग्रेसिव स्टांस तो नहीं लेने वाला। हमने देखा डॉलर इंडेक्स में अच्छी तेज़ी बनती चली जा रही है। इसके अलावा ब्याज दरों में अमेरिका में एकदम से उछाल आता हुआ नजर आया है। Short term bond yields long term bond yields के पार निकल चुकी है। तो ये कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिसको बाजार अब कहीं ना कहीं पचाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन जी हाँ, हमारे पास जो अब मेजर ट्रिगर है वो एफओएमसी की बैठक ही है और जो भी फैसला आएगा उसका बड़ा इम्पैक्ट गुरुवार के सत्र में हमारे बाजारों पे और इनफैक्ट सभी मार्केट्स पे पड़ता हुआ नजर आएगा। तो वो एक इंपॉर्टेंट इवेंट है। इसके अलावा चार मई को ही एलआईसी का मेगा आईपीओ खुलने जा रहा है और ये एक बहुत बड़ा आईपीओ है, देश का सबसे बड़ा आईपीओ खुलने जा रहा है। तो इसमें भी कैसे सब्सक्रिप्शन फिगर्स आते हैं वो देखना होगा। इनफैक्ट एंकर बुक को तो तगड़ा रिस्पॉन्स मिला है, ऐसे सूत्रों के हवाले से खबर है। स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स इंस्टीट्यूशंस ने ऑलरेडी दे दिया है। तो देखते हैं रिटेल कैटेगरी में उसको कैसा रिस्पॉन्स मिलता है। कुछ बड़े नतीजे तो अगले दो दिन तक आने हैं नतीजे, उसमें है Adani enterprises, Godrej properties, Hero MotoCorp, Tata steel, Titan. तीन मई को ये नतीजे हैं। और चार मई को जो बड़े नतीजे आने हैं उसमें है Deepak nitrite, Havells, Kotak bank, OFSS, Rain industries और टाटा कंज्यूमर। ये कुछ ऐसे नतीजे जिनको हम क्लोजली ट्रैक कर रहे हैं।